दोस्तों आप सभी को नमश्कार एक अप्रेल 2024 से आठ चैनल्स हो जाएंगे बंद डीडी फ्रीडिस प्लेटफॉर्म पर जी हैं दोस्तों बिल्कुल सही अप्डेट है और इसके पीछे कारण क्या हो भी आपको बता देते हैं क्यों ये 8 चैनल्स एक अप्रेल 2024 से डीडी फ्रीडिस प्लेटफॉर्म पर बंद हो जाएंगे दोस्तों हाली में प्रसार भरती के द्वारा MPG 2 vacant slots के लिए ये auction कराया गया और उसके बाद MPG 4 vacant slots के लिए ये auction कराया गया दोनों के official result प्रसार भरती के website पर uploaded है वहां से आप देख सकते हैं दोस्तों ये जो 8 चैनल्स हैं दोस्तों इन्होंने न तो MPG 2 vacant slots में slot जीता है और ना ही MPG 4 vacant slots में slot जीते हैं दोस्तों अभी डिडिफ्रीडिस platform पर रूप लब्द हैं लेकिन अब क्योंकि ने slots नहीं जीते हैं तो 1 April 2024 से नियावा अनुसार अब ये चैनल्स डिडिफ्रीडिस platform पर बने नहीं रह सकते हैं इस चैनल्स का नाम बताएंगे दोस्तों आपको डिटेल में इस वीडियो के अगले हिसे में कौन सी कैटेगरी के चैनल है ये भी आपको बताएंगे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त और चैनल होस्ट आप देख रहे हैं Tech Digital DS दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी से रिक्वेस्ट अगर आप हमारी चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा तो चलिए दोस्तों बताते हैं आपको उन सभी चैनल के नाम जो कि एक अप्रेल दोजार चोबिस से आपको डीडी प्रेटफॉर्म पर देखने के नहीं मिलेंगे दोस्तों स्क्रिन पर आप देख सकते हैं जिंग चैनल है जो के एक म्यूजिक टेगरी के चैनल था इसके लावा जी गंगा है एंटरटेन शेमारो मराठी बाना स्वदेश निउस आस्था गुजराती वेदिक और एम टीवी बीट्स तो दोस्तों कई सारे चैनल्स हैं जो की बंद हो रहा हैं पुलार्ट चैनल्स है लेकिन क्योंकि इन्हों ने जो MPG 4 vacant slots के लिए यह auction हुआ जो MPG 2 vacant slots के लिए यह auction हुआ प्रसार भारती के द्वारा उसमें slots नहीं जीते इसलिए अब ये 1 अपर 2024 से आप सभी के लिए DD Fridus platform पर उपलब नहीं रहेंगे दोस्तो आपकी इसके बारे में क्या रहा है कमेंट सेक्ष्छन के माश्यों से आपमें जरूर् बता है और अगर आपके मंद में इस वीडियो सम्ध्र कोई सिवाल आप मत्रे पूछ सकते हैं दोस्तो आप सभी का ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यबाद दोस्तों वीडियो सवाब्त करने से पहले चैनल परना है तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा वीडियो लाइक जरूर करतीजिएगा तरह बात